दोस्तों आज हम आपको घर की ही कुछ ऐसी जड़ी बूटी के बारे में बतलाते हैं, जो हम सभी के घरों में मसालों के रूप में इस्तिमाल की जाती हैं, जी हाँ अजवाईन. कई दुखों को भी दूर करती है, अजवाईन की छोटे-छोटे बीजों में कई और शदिय गुन पाए जाते हैं, जो पेज़ दर्ध, सर्दी जुखाम, अपच और गैस से राहत दिलाते हैं. अजवाईन को लोग स्वाध बढ़ाने के लिए भी मसालों के साथ इस्तिमाल करते हैं. अजवाईन गर्म होती है इसलिए इसका इस्तिमाल सर्दी के दिनों में सबसे ज़्यादा उप्यूक्त होता है. आए जानते हैं अजवाईन से क्या-क्या फाइदे होते हैं. डायरिय अगर किसी को अच्छी तरह से नींद नहीं आती है तो अजवाइन खाने से उसे फाइदा मिल सकता है। रात में खाना खाने के बाद अजवाइन को गर्म पानी के साथ पी ले या फिर इसे चबा कर खा लें। ऐसा करने से एक दो दिन में नींद की समस्या दूर जाएगी। अजवाइन को दिन में एक ही बार थोड़ी मात्रा मिले जादा खाने से परेशानी भी बढ़ सकती है। नींद न आये तो खाएं अजवाइन अक्सर सर्दियों के दिनों में हड्डियों के जोडों में दर्ग की शिकायक लोग करते हैं. रात में खाना खाने के एक घंटे बाद एक चिम्मच अजवाइन का सेवन करने से दर्ग से राहत मिलती है. आप अजवाइन को चबा कर खा सकते हैं. इसे खाने के बाद गर्म पानी जरूर पिएं. ऐसा करने से हड्डियों के दर्ग से काफी राहत मिलेगी. कबज की समस्या में इलाज. एक चिम्मच अजवाइन को रात में सोने से पहले एक गिलास पानी में डालकर अच्छी तरह से उबालें. जब पानी आधा हो जाए तो इसे छान लें. सोते समय इसे पीलें. इससे डायरिया की समस्या दूर होगी. अजवाइन के फायदे. रात में सोने से पहले अजवाइन खाने के कई फायदे होते हैं. अजवाइन में अंटिबैक्टिरियल तत्व पाय जाते हैं जो शरीर को संक्रमन से बचा सकते हैं. इसका सेवन करने से पाचन तंत्र भी ठीक रहता है. तो दोस्तों आशा करता कि इस वीडियो से आप समझ ही गए होंगी कि ये छोटी सी चीज जो की सभी के घरों में होती है या कितने काम की होती है. वीडियो पसंद आया तो एक लाइक जरूर कीजिएगा. धन्यवाद.